ये आपका आज का संपादकीय पाठ है। देखिए, संपादकीय पाठ, आर्टिकल, एडिटोरियल आपको प्रारंभिक परीक्षा, मुख्य परीक्षा, इंटरव्यू हर जगह मदद पहुंचाते हैं। चाहे आप लोग सिविल सर्विस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या फिर किसी स्टेट पीसीएस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। मैं जब स्टेट पीसीएस कहता हूँ ना, तो सिविल सर्विस की तरह आपके राज्यों में भी पीसीएस का एग्जाम होता है ना, उसी की बात कर रहा हूँ। कार्य जीवन में खतरनाक असंतुलन। और देखिए, किसी खास टॉपिक पर किसी खास व्यक्ति के अपने ये विचार होते हैं, तो इस तरह के विचारों को आप लोग जरूर पढ़ा करिएगा। पिछले दिनों पुणे की एक युवा सीए के काम से संबंधित तनाव के कारण निधन हो जाना कार्यस्थल पर उस उच्च दबाव की याद दिलाता है, जिसका कई युवा पेशेवरों को प्रतिदिन सामना करना पड़ता है। राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो की हालिया रिपोर्ट से पता चला है कि भारत में 9.5% से अधिक आत्महत्याएं वेतनभोगी पेशेवरों द्वारा की गई हैं। यह चिंताजनक है और इस पर तत्काल ध्यान देने की आवश्यकता है। और इस संकट के लिए किसी एक कारण को जिम्मेदार नहीं ठहराया जा सकता है, क्योंकि यह कार्यस्थल पर दबाव की संस्कृति से उत्पन्न हुआ है। यह सच है कि आज कॉरपोरेट जगत में प्रतिस्पर्धा पहले से कड़ी कड़ी हो गई है। आज कंपनियां कम कार्यबल से जितना संभव हो उतना उत्पादन करने की कोशिश कर रही हैं और इसने एक हानिकारक माहौल तैयार किया है जो कार्यस्थल पर मानवता को लील रहा है। और आप देखते हैं कि इसने कार्यस्थल को एक युद्ध क्षेत्र में बदल दिया, जहां व्यक्ति न केवल पदोन्नति या वेतन वृद्धि के लिए प्रतिस्पर्धा कर रहे हैं, बल्कि अपनी भावनात्मक भलाई के लिए भी लड़ रहे हैं। युवा पेशेवर अक्सर कॉरपोरेट जीवन के तनाव के लिए तैयार नहीं होते। और आप देखिए, स्कूल, विश्वविद्यालय तकनीक कौशल विकास पर तो ध्यान केंद्रित करते हैं, लेकिन व्यवहार में लचीलापन लाने और तनाव प्रबंधन की उपेक्षा करते हैं। लंबे समय तक काम से संबंधित तनाव के कारण उत्पन्न बर्नआउट मानसिक एवं शारीरिक थकान का एक अन्य कारण सामाजिक अलगाव भी है। भारत में सीए या फिर किसी अन्य व्यावसायिक पाठ्यक्रम में सफलता प्राप्त करने का दबाव अक्सर छात्रों को कॉलेज के अनुभव से खुद को अलग करने के लिए प्रेरित करता है। केवल अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित करने के कारण वे कॉलेज जीवन से चूक जाते हैं। यह अलगाव उन्हें उच्च दबाव वाली कॉरपोरेट दुनिया के लिए तैयार नहीं कर पाता है और उनमें आवश्यक सामाजिक भावनात्मक कौशल की कमी रह जाती है। और कॉरपोरेट जगत अक्सर नेतृत्व भावनात्मक बुद्धिमत्ता के बजाय अंतिम परिणामों की उपलब्धि या फिर तकनीकी कौशल के आधार पर प्रबंधकों को बढ़ावा देता है। और आप देखते हैं कि इससे प्रबंधकों के पास अपनी टीम को भावनात्मक रूप से समर्थन देने के लिए समय और कौशल की कमी रह जाती है और जिससे तनाव पैदा होता है। आज आप लोग किसी से भी मिलिए, अधिकतर लोग आपको दबाव में मिलेंगे, तनाव में मिलेंगे, डिप्रेशन, अवसाद में जी रहे हैं। किसी से आप बात करके देखिए, आपको 5 मिनट में मालूम चल जाता है कि ये बड़ा दबाव से गुजर रहा है।
कार्यस्थल पर पेशेवरों की संतुष्टि इससे काफ़ी प्रभावित होती है और उनके वरिष्ठ उनके साथ कैसा व्यवहार करते हैं, उनकी टीम की गतिशीलता क्या है। युवा पेशेवरों को बर्न आउट से बचने के लिए उन्हें स्वीकृति या फिर मान्यता प्रदान करने के लिए भी आवश्यकता है कि एक साधारण धन्यवाद नोट या फिर सार्वजनिक स्वीकृति ही काफ़ी हो सकती है। इसके साथ साथ कार्य जीवन संतुलन बनाए रखना और कंपनियों द्वारा अपने कर्मचारियों की भलाई को प्राथमिकता देने की आवश्यकता है। कॉरपोरेट संस्कृति में मानसिक स्वास्थ्य को लेकर नकारात्मक सोच कई कर्मचारियों को मदद मांगने से रोकता है। और इसके लिए कंपनियों को एक ऐसा परिवेश बनाने की आवश्यकता है जहां मानसिक स्वास्थ्य के बारे में खुली बातचीत को प्रोत्साहित किया जाए। इसके अतिरिक्त तकनीकी प्रकृति से प्रेरित आज की ऑलवेज ऑन संस्कृति ने पेशेवर और व्यक्तिगत समय के बीच की रेखा को धुंधला कर दिया और जिससे कर्मचारियों विशेष रूप से युवा पेशेवरों के बीच तनाव का स्तर बढ़ रहा है। पेशेवरों को बर्न आउट की समस्या से निजात दिलाने के लिए कॉरपोरेट जगत को काम की मात्रा के बजाय जीवन की गुणवत्ता पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए। अब देखिए, इसी में समस्याएं बताई जा रही हैं, इसी में उनका समाधान बताया जा रहा है। ओवरटाइम या सप्ताहांत में काम करने या फिर व्यक्तिगत समय छोड़ने के लिए कर्मियों को पुरस्कृत करने के बजाय कंपनियों को दक्षता और संतुलन पर जोर देना चाहिए। कंपनियों को अपने कर्मियों को कार्यस्थल पर भलाई को प्राथमिकता देने, ब्रेक लेने और व्यक्तिगत समय की सीमाओं का सम्मान करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। सरकारों को भी सार्वजनिक स्वास्थ्य एजेंडे के हिस्से के रूप में कार्य जीवन संतुलन का समर्थन करने की आवश्यकता है, क्योंकि लंबे समय तक कार्य करने से दीर्घकाल में मानसिक स्वास्थ्य संकट पैदा होता है और उत्पादकता कम होती है। कार्यस्थल पर उत्पादकता और खुशहाली बढ़ाने के लिए पारंपरिक 40 घंटे के कार्य सप्ताह को अपनाना एक आजमाया हुआ तरीका है और इस अवधारणा को स्वीडन जैसे देशों ने प्रभावी ढंग से लागू किया और जिससे वहां उत्पादकता और कर्मचारियों की खुशी बढ़ती है। अध्ययन बताते हैं कि कम कार्य सप्ताह बेहतर कार्य जीवन संतुलन को बढ़ावा देना तनाव के स्तर को कम करता है और मानसिक कल्याण को बढ़ावा देता है, जो लंबे समय में उत्पादकता बढ़ाने में योगदान आप देखते हैं करते हैं। जर्मनी की प्रायोगिक 4 दिवसीय कार्य सप्ताह योजना इसका ताजा उदाहरण है। स्वीडन और जर्मनी कड़ी मेहनत के बजाय बेहतर तरीके से काम करने के फायदों पर जोर देते हैं। दोनों देश दुनिया भर में कार्यस्थल संस्कृति में बदलाव पर जोर दे रहे हैं ताकि कॉरपोरेट परिणामों और कर्मचारी कल्याण को सामान्य महत्व दिया जा सके। ये मॉडल उन कंपनियों और सरकारों के लिए प्रेरणा स्रोत के रूप में कार्य कर सकते हैं जो अधिक टिकाऊ कार्य संस्कृति बनाना चाहते हैं और जो कर्मचारियों की दीर्घकालिक स्वास्थ्य और उत्पादकता को पहले स्थान पर रखते हैं। फ्रांस और जर्मनी जैसे देशों ने तो श्रमिकों की भलाई और स्वस्थ कार्य जीवन संतुलन सुनिश्चित करने के लिए डिस्कनेक्ट करने का अधिकार कानून लागू किया है। यह कानून कर्मचारियों को काम के बाद काम से संबंधित संचार से इनकार करने का अधिकार देता है। कार्यस्थल पर आप देखिए तनाव के कारण खोया हुआ प्रत्येक जीवन यही बताता है कि कॉरपोरेट संस्कृति लोगों पर पैसे को करुणा पर दक्षता को और कल्याण पर उत्पादकता को प्राथमिकता देते हैं, यानी कि फायदे की सोचते हैं अपने। ऐसे में हमें व्यवसायिक माहौल को फिर से विकसित करने के लिए एक सहयोगात्मक प्रयास की आवश्यकता है। सरकारों को इसे सार्वजनिक स्वास्थ्य चिंता के रूप में लेना चाहिए। कानून एवं नीति में मानसिक स्वास्थ्य और कार्य जीवन संतुलन को प्रमुख स्थान देना चाहिए। और इससे पहले कि और जाने जाएं, बदलाव का समय आ गया है। लेखक XLRI Jamshedpur में वित्त के प्रोफेसर एवं भाजपा नेता हैं। इनका नाम है, ये पहले कांग्रेस के नेता हुआ करते थे, इनका नाम है प्रोफेसर गौरव वल्लभ। और देखिए, मैं कहता हूँ कि अगर आप लोग अच्छा व्यवहारिक माहौल बना के भी कंपनी में रखते हैं ना, सभी का ख्याल भी रखते हैं ना कर्मचारियों का, तो मैं ईमानदारी से कह रहा हूँ कि उससे जो पहले आप दबाव में लोग काम करते हैं, उससे ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस कंपनी का हो सकता है। लोग जब खुशी से करते हैं ना कोई काम, तो आप देखिए कई गुना अच्छा काम होता है और परफेक्ट काम होता है एक तरह से आप कहिए। आप क्या सोचते हैं, अपनी राय आप लोग बता सकते हैं। ये राजनीति की बातें हो रही हैं, अगर आपको पढ़ना हो तो पढ़ सकते हैं, छोड़ना हो तो छोड़ सकते हैं। आजकल हमारे देश में राजनीति ही तो हो रही है अच्छे से, बाकी तो सब ऐसे ही है। अंतःकरण उन्नति, मनुष्य का अंतःकरण उसके व्यवहार का आधार है। मनुष्य का अंतःकरण ही पाप पुण्य का निर्धारक है। अंतःकरण ही इंद्रियों को पाप या पुण्य करने के लिए प्रेरित करता है। कलुषित अंतःकरण पाप और शुद्ध अंतःकरण पुण्य का वायस होता है। अंतःकरण की शुद्धता को जानने का एक सही तरीका, यदि परनिंदा सुनकर आपको प्रसन्नता नहीं होती तो आप अपना अंतःकरण शुद्ध समझें, क्योंकि हम जिनकी निंदा सुनेंगे उनके प्रति द्वेष बुद्धि उत्पन्न होगी। द्वेष बुद्धि के उत्पन्न होने से हमारा अंतःकरण कलुषित हो जाता है। कलुषित अंतःकरण मनुष्य को पाप की ओर प्रवृत्त करता है और इसके विपरीत यदि अंतःकरण निष्कलुष या फिर निर्मल है तो हमारी इंद्रियां पाप कर्म में निरत नहीं होती हैं। यदि मन में कुभावना नहीं होती है तो मनुष्य की दृष्टि दोष रहित होती है और उसके कान पर निंदा नहीं बल्कि सत्संग सुनते हैं। उनका जीवन रूप रस गंध की आराधना ना होकर त्याग और तेज की धारणा होता है। तेज और त्याग के लिए इंद्रियों को बस में होना आवश्यक है। इंद्रियों पर शुद्ध अंतःकरण ही अंकुश लगा सकता है। यदि मनुष्य अपने मन को मात्र सुख का साधन बनाता है तो उसकी बुद्धि निर्बल हो जाती है। और जैसे आप देखते हैं कि खूंटे के कमजोर होने पर उसमें बंधी गाय उसे तोड़कर भाग जाती है, वैसे ही निर्मल बुद्धि से नियंत्रित मन चंचल होकर विषय भोग की ओर भागता है। यह विषय राग अवनति का रास्ता है, जबकि वैराग्य और अभ्यास उन्नति के मार्ग पर ले जाता है। वस्तुतः मनुष्य का जीवन कर्म योनि है, वह किसी भी स्थिति में कर्म से च्युत नहीं हो सकता है, परंतु सम्यक कर्म का चुनाव आवश्यक है। और आप देखिए, यदि जीवन का नवीनतम पाना है तो पानी मथने से काम नहीं चलेगा, उसके लिए दूध को मथना ही पड़ेगा। शुद्ध अंतःकरण के साथ सम्यक कर्म, त्यागपूर्ण भोग, निष्काम कर्म का पालन मनुष्य की उन्नति का एकमेव मार्ग है। देखिए कितना अच्छा कॉलम लिखा जाता है, बस इससे सीखें लोग। मैं कहता हूं कि सबको मालूम है कि क्या सही है क्या गलत है, लोग लेकिन एक्सेप्ट कहाँ करते हैं, उसे मानते क्या है कहाँ है। किताबों में सब कुछ अच्छी अच्छी बातें लिखी, लेकिन उन्हें अपनी ज़िंदगी में उतारता कितना लोग है। रामायण महाभारत लोग देखते हैं, पढ़ते हैं, मैं कहता हूँ कितनी अच्छी अच्छी बातें हैं उसमें, लेकिन लोग उसे मानते कहाँ हैं, बस दिखावा करते हैं। कौशल विकास का कार्यक्रम, यह अच्छा है कि सरकार और उद्योग जगत मिलकर कौशल मानव संसाधन तैयार करने जा रहा है। इसके लिए कौशल विकास मंत्रालय ने मानव संसाधन क्षेत्र की विश्व की जानी मानी संस्था society for human resource management यानी SHRM के साथ एक अध्ययन शुरू किया है। आशा की जाती है कि इस अध्ययन के उपरांत ऐसे कदम उठाए जाएंगे जिनसे उद्योग जगत को वैसे हुनरमंद युवा अवश्य मिल सकेंगे जैसे उन्हें चाहिए, मांग है जैसी उनकी। और इसकी अनदेखी नहीं की जानी चाहिए कि उद्योग जगत को वैसे प्रशिक्षित और अपने काम में दक्ष कर्मी नहीं मिल पाते तो उनकी जरूरत को पूरा करने में समर्थ हों। और इसका प्रमाण यह है कि देश के विभिन्न औद्योगिक क्षेत्रों में अनेक कारखानों के बाहर कुशल कर्मियों की आवश्यकता वाली सूचनाएं चस्पा होती हैं। कौशल विकास मंत्रालय को उन कारणों का निवारण करने के लिए तत्पर रहना चाहिए जो ऐसी सूचनाओं के लिए जिम्मेदार हैं। इस तथ्य से इनकार नहीं है कि देश में रोजगार के पर्याप्त अवसर पैदा आप देखते हैं कि नहीं हो पा रहे हैं, लेकिन इसी के साथ एक सच्चाई यह भी कि उद्योग जगत को जैसे हुनरमंद कर्मी चाहिए उनका उसे अभाव दिखता है। इसका एक बड़ा कारण यह है कि अपने देश में बड़ी संख्या में छात्र डिग्री डिप्लोमा लेकर तो निकल रहे हैं, लेकिन वे किसी कौशल से लैस नहीं होते हैं। आप जानते हैं कि हमारे देश में डिग्री डिप्लोमा मिलना बड़ा आसान है, लेकिन आप देखते हैं उनमें हुनर नहीं होता है, योग्यता नहीं होती है। इसका एक बड़ा कारण है कि अपने देश में बड़ी संख्या में छात्र डिग्री डिप्लोमा लेकर निकल रहे हैं, लेकिन वे किसी कौशल से लैस नहीं होते हैं। यही स्थिति केवल इंटरमीडिएट तक पढ़ाई करने वाले छात्रों की भी होती है। कौशल के अभाव के कारण उन्हें रोजगार पाने में कठिनाई होती है। यह कठिनाई इसलिए भी बढ़ रही है क्योंकि सरकारी नौकरियां कम हो रही हैं। अब आप देखिए, हमें किसी कंप्यूटर को चला रहे हैं, कंप्यूटर दक्षता चाहिए किसी, अब वो पढ़ा लिखा नहीं उतना, तो उसे नौकरी कहाँ दे पाएंगे। जब आप देखते हैं कि अब जब कौशल विकास मंत्रालय उद्योग जगत के साथ मिलकर कौशल मानव संसाधन तैयार करने की रणनीति बना रहा है, तब फिर इसकी समीक्षा की भी आवश्यक है कि राष्ट्रीय कौशल विकास मिशन, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना ऐसे ही अन्य कार्यक्रम वांछित परिणाम क्यों नहीं दे पा रहे हैं। कहीं इसका कारण यह तो नहीं है कि अभी तक सरकार उद्योग जगत के प्रतिनिधियों से विचार विमर्श तक सीमित रहती थी। सरकार की तरफ से जो पहलें की जाती हैं उनका भी उल्लेख कर दिया करिएगा। जो भी हो, यह एक सही रणनीति है। अब अलग अलग सेक्टर की कंपनियों के मानव संसाधन विभाग के लोगों से मिलकर उनकी जरूरतों को समझा जाए। इसके अतिरिक्त SHSRM की रिपोर्ट के अनुसार पाठ्यक्रम तैयार किए जाएंगे। उचित यह होगा कि छात्रों को स्कूल में ही कौशल विकास से लैस करने का काम प्राथमिकता के आधार पर किया जाए, ताकि पढ़ाई पूरी करने के बाद उन्हें नौकरी तलाशने के दौरान अलग से कौशल विकास का प्रशिक्षण न लेना पड़े। चीन ऐसा ऐसा ही करता है। यदि वह विश्व का कारखाना बना हुआ है तो ऐसा इसलिए भी कि उसके पास हर क्षेत्र की कंपनियों के लिए कौशल कमी है। और यह सही समय है कि अपने देश में इस पर भी विचार किया जाए कि लोग जो लाखों छात्र प्रतिवर्ष BA, MA आदि की डिग्री लेकर निकलते हैं, उन्हें किसी कौशल से कैसे लैस किया जाए। देख लीजिए, अच्छी बात है, पहल हो रही है, देखते हैं आगे क्या क्या पहल होती है, क्या परिणाम निकलते हैं। भ्रष्टाचार करो, या आप देखिए पंजाब सरकार की ओर से भ्रष्टाचार के खिलाफ सख्ती की गई, लेकिन अब भी आम लोगों को इस गंभीर बीमारी से सरकारी विभागों में दो चार होना पड़ रहा है। शायद ही कोई विभाग हो जहां पर जनता परेशान ना होती हो। जो काम आसानी से हो जाना चाहिए उसके लिए भी कई कई चक्कर लगाने पड़ते हैं। सबसे ज़्यादा शिकायतें पुलिस विभाग की ओर से की शिकायतें पुलिस विभाग की लोग करते हैं, जो कि जनता चिंताजनक है। कभी रिश्वत लेते पुलिस अधिकारी या कर्मचारी गिरफ्तार किए जाते हैं तो कभी हीरोइन के साथ। ताजा मामला तरन तारन का है, जहां ASI रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार किए गए। एक मोबाइल फोन वापस करने के लिए 30,000 रुपये मांगना हैरानीजनक है। जिस पुलिस ने से भ्रष्टाचार के खिलाफ कार्रवाई की उम्मीद की जाती है, यदि वही कदाचार में लिप्त रहे तो लोगों का भरोसा उठेगा। वही हाल है कि जिन्हें हम रक्षक समझते हैं वही अगर भक्षक निकल जाए तो फिर तो परेशानी की बात ही है, चिंता की बात है। इससे पहले भी कई अधिकारी NDPS act के तहत मामले में विभाग की किरकिरी करा चुके हैं। हाई कोर्ट में भी पुलिस को फटकार लगाई जा चुकी है। यह स्थिति ठीक नहीं है। पुलिस में की तरह बिजली विभाग से भी भ्रष्टाचार की शिकायतें ज़्यादा आती हैं। ताजा मामला जुर्माना माफ करवाने के लिए अमृतसर में JE की ओर से रिश्वत लेने का है। हालांकि विजिलेंस ने उसे गिरफ्तार कर लिया, लेकिन सरकार को ऐसी व्यवस्था बनानी होगी जिससे इस तरह के मामलों में की पुनरावृत्ति ना हो। निगरानी तंत्र और प्रभावी बनाना होगा। इसके साथ ही रिश्वत लेने वालों के खिलाफ ऐसी कार्रवाई की जानी चाहिए जिससे दूसरों को सबक मिल सके। ये तो वो मामले हैं जो सामने आ रहे हैं। ऐसे बहुत सारे मामले आप लोगों को देखने को मिलते हैं जो सामने ही नहीं आते हैं और धड़ल्ले से रिश्वत चलती है। धरती पर जीवन कठिन बनाता मानव। अब आप देखते हैं कि अपने स्वार्थ में लिप्त मानव ने प्रकृति का इतना अंधाधुंध दोहन किया कि अब उसे यह भी एहसास नहीं रहा कि वह न केवल अपने लिए बल्कि इस धरती पर रहने वाले लाखों अन्य प्राणियों को के भी जीवन को कठिन बना रहा है। अब आप देखिए, सबसे ज्यादा अगर कोई स्वार्थी है तो वो मानव। एक गाय को ले लीजिए, वो आप देखते हैं कि घास खाती है, वो 10 घर बनाने के बारे में नहीं सोचती है, वो पेड़ों को नुकसान ज्यादा नहीं पहुंचाती है और वो दूध देती है, अपना कर्तव्य निभाती है। लेकिन इंसान को देखिए, उसके पास एक घर है, वो जंगल साफ के दूसरा घर बना ही लेगा, तीसरे घर के बारे में सोचने लगेगा। और गांधी जी ने कहा था, एक इस तरह की कोट्स का आप लोग उपयोग कर सकते हैं कि हमारी प्रकृति के पास इतने संसाधन है कि वो हमारी ज़रूरतें पूरा कर सकते हैं, लेकिन किसी स्वार्थी व्यक्ति की ज़रूरतें पूरी नहीं हो सकती उससे।
मानव विकास की सबसे बड़ी कीमत वन्यजीवों ने चुकाई है। आज हम दुनिया भर में बड़े पैमाने पर सामूहिक जैविक विलुप्ति को देख रहे हैं। अफ्रीका, एशिया, अन्य जगहों पर बड़े स्तनधारी जीव विशेष रूप से खतरे में हैं। लगभग 60% शाकाहारी वन्य जीव वैसे हाथी और दरियाई घोड़े पहले से ही विलुप्ति के कगार पर हैं। दुनिया भर के शोधकर्ता विलुप्ति की सटीक वजहों को समझने के लिए जनसंख्या मॉडलों को विकसित करने में जुटे हुए हैं। इन मॉडलों से बड़े स्तनधारी जीव क्यों कम हो रहे हैं, इस बारे में महत्वपूर्ण सुराग मिल सकते हैं। अभी आजकल आप लोग इस तरह की खबरें सुनते होंगे कि हाथी मानव बस्ती में आ चुका है, कहीं शेर, कहीं टाइगर मानव बस्ती में आ चुका है, कहीं भेड़ आप देखते हैं, कहीं आप देखिए सियार, कहीं आप देख, इस तरह की खबरें पढ़ते हैं ना। तो आप लोग सोच के देखिए कि वो नहीं आए, हम लोग उनके क्षेत्र में जा चुके हैं और उनका क्षेत्र सिकुड़ता जा रहा है, मानव आबादी बढ़ती जा रही, मानव आवास बढ़ते जा रहे हैं। हाल ही में होहेनहेम विश्वविद्यालय जर्मनी के शोधकर्ताओं ने पहला ऐसा मॉडल विकसित किया जो बताता है कि बड़े स्तनधारी जीव एक दूसरे और अपने पर्यावरण के साथ किस तरह प्रतिक्रिया करते हैं। शोधकर्ताओं ने पूर्वी अफ्रीका के टोपी, एक बड़ा मृग की आबादी पर मॉडल का परीक्षण किया। टोपी की भारी आबादी में गिरावट के कारणों में प्राकृतिक आवास का नुकसान, अवैध शिकार और शिकारियों द्वारा हत्या शामिल थी। वन्यजीवों की आबादी में गिरावट के पीछे क्या कारण है, यह जानना अत्यंत मूल्यवान है। पारिस्थितिकी तंत्र में संतुलन के लिए सभी प्राणियों का संरक्षण जरूरी है, अन्यथा किसी भी एक वन्य प्राणी के विलुप्ति होने पर पूरी संरचना धीरे धीरे बिखरने लगती है। चूंकि पारिस्थितिकी तंत्र में विभिन्न जीव एक दूसरे पर निर्भर हैं, इसलिए अन्य प्राणियों की विलुप्ति से हम मनुष्यों पर भी इसका प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा। हालांकि आज भी कई लोग ऐसा मानते हैं कि कुछ प्रजातियों के विलुप्त होने से मानव अस्तित्व पर कोई खतरा नहीं आएगा। यह दावा बेईमानी है। वास्तविकता यह है कि पूरी परिस्थितिकी एक इमारत की तरह है। ऐसे में एक ईंट के कमजोर होने या गिरने से पूरी इमारत के धराशायी होने का खतरा रहता है। छोटे से छोटे जीव की परिस्थितिकी संतुलन में महत्वपूर्ण भूमिका होती है। मधुमक्खियों की विलुप्ति की ही कल्पना कीजिए। मधुमक्खियों के बिना परागण नहीं होता है, फसलें और पेड़ नहीं फलेंगे और पेड़ नहीं फूलेंगे, पेड़ नहीं होंगे तो कार्बन डाइऑक्साइड को ऑक्सीजन में कौन बदलेगा? फिर मनुष्य और दूसरे जीव सांस कैसे ले पाएंगे? इसलिए ऐसी कई प्रक्रियाएं हैं जिनमें से किसी एक जीव या जीव के विलुप्त हो जाने से अप्रत्याशित परिणाम झेलने पड़ सकते हैं। बहरहाल जीवों की विलुप्ति के कारणों के बारे में हमारी समझ में सुधार से यह सुनिश्चित होगा कि उनके संरक्षण के लिए समुचित कार्रवाई कैसे की जाए। अब आप देखिए, हमारे घरों में एक चिड़िया आती थी, वो आपने देखा होगा घोंसला बना के अंडा देती थी, बच्चे निकलते थे। आजकल वो कगार पर है, क्या विलुप्ति की कगार पर। आप लोग जुगनू देखते थे, लाइट रात में जगती हुई दिखती थी, वो भी आजकल कगार पर है, कहाँ दिखती है? न के बराबर। बहुत सारे जीव जंतु हैं, ऐसे पक्षी हैं जो आजकल हमें दिखाई नहीं देते हैं, पहले दिखाई देते थे। तो जलवायु परिवर्तन, मानव के विनाश का ये सब प्रभाव, गर्मी का उस पर पड़ रहा है। ये छोटी छोटी टिप्पणियां रहती हैं, देखना हुआ कहे तो देख सकते हैं आप लोग। इसकी PDF आपको एजुकेशन सर्कल प्लेटफॉर्म है ना टेलीग्राम पर, वहाँ डाल देता हूँ, तो वहाँ से जाकर डाउनलोड भी कर लिया करिएगा।
भारत की विदेश नीति की बदलती तस्वीर, सेमीकंडक्टर कूटनीति, ये काफी चर्चा में बना हुआ है ना अभी सेमीकंडक्टर। तो आप देखिए इलेक्ट्रॉनिक उद्योग का सबसे महत्वपूर्ण अंग है सेमीकंडक्टर, और हमारे लिए अब तक यह विडंबना रही कि भारत में इसका निर्माण लगभग नहीं होता, और परंतु अब जल्द ही भारत में भी इसका निर्माण संभव होगा। भारत का यह उभरता हुआ उद्योग देश को केवल आर्थिक आत्मनिर्भरता ही नहीं अपितु भू राजनीतिक क्षेत्र में महत्वपूर्ण लाभ प्रदान कर सकेगा और वैश्विक मंच पर देश के प्रभाव को पुनर्परिभाषित कर सकता है। एक मजबूत सेमीकंडक्टर इकोसिस्टम का निर्माण करके वैश्विक चिप उत्पादन के माध्यम से चीन और ताइवान जैसे देशों से भारत अपनी आयात निर्भरता को कम कर सकता है, क्योंकि हम लोग दूसरे देशों से अभी तक एक खरीदते हैं, चाइना से और ताइवान से। और यह आत्मनिर्भरता भारत की रणनीतिक स्वायत्तता, स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी को मजबूत करेगा, क्योंकि इससे भारत की वैश्विक आपूर्ति श्रृंखला, ग्लोबल सप्लाई चेन में आने वाली व्यवधानों के प्रति संगरोध सुनिश्चित कर सकेगा। वर्तमान में भू राजनीतिक परिदृश्य में जहां रूस, आप देखिए रूस, अमेरिका, चीन आदि प्रमुख शक्तियों के बीच तनाव निरंतर बढ़ रहा है, घरेलू सेमीकंडक्टर उत्पादन शक्ति भारत की बिना बाहरी आपूर्तिकर्ता पर निर्भर हुए अपने विदेश नीति के निर्णयों में अधिक स्वतंत्रता प्रदान कर सकेगी, क्योंकि वर्तमान परिस्थितियों में 2025 तक भारत का सेमीकंडक्टर आयात 100 अरब डॉलर को पार कर जाने की संभावना है। और सेमीकंडक्टर की बढ़ती मांग का अर्थ है चीन और ताइवान पर अत्यंत निर्भरता। उल्लेखनीय है कि ताइवान की TSMC दुनिया के 90% सुपर एडवांस सेमीकंडक्टर के निर्माता है। और आप देखिए इसका उपयोग हर क्षेत्र में होता है, मोबाइल से लेकर आप देखिए इलेक्ट्रॉनिक सामान, इलेक्ट्रिक गाड़ियां जो भी रहती हैं। वैश्विक आपूर्ति श्रृंखला का नया विकल्प केंद्र। कोविड के बाद सप्लाई चेन समस्याओं से भयभीत विश्व के सेमीकंडक्टर क्षेत्र में चाइना प्लस वन नीति को एक स्वर्णिम अवसर मानते हुए मोदी सरकार इसे अभी नहीं तो कभी नहीं के आधार पर देख रही है। वैश्विक सेमीकंडक्टर उद्योग की मांग ने यह स्पष्ट कर दिया कि विश्व को अधिक विविधताओं से भरे आपूर्ति श्रृंखलाओं की आवश्यकता है। कोविड से सीख लेते हुए विश्व अब विशेष रूप से पूर्वी एशिया के चीन और ताइवान पर निर्भरता कम करने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि इस क्षेत्र से जुड़े भू राजनीतिक जोखिम साल दर साल बढ़ते जा रहे हैं। ऐसे में भारत का स्वयं को एक विश्वसनीय विकल्प केंद्र के रूप में स्थापित करना इसे वैश्विक कूटनीति और एशिया में अपना महत्व स्थापित करने में मदद करेगा। चिप निर्माण, पैकेजिंग और परीक्षण में निवेश के साथ भारत सेमीकंडक्टर आपूर्ति श्रृंखला में एक प्रमुख खिलाड़ी बनने को तैयार है और इससे भारत की स्थिति एक महत्वपूर्ण आपूर्तिकर्ता के रूप में विश्व पटल पर आएगी, जो वैश्विक स्तर पर अन्य पश्चिमी देशों और कंपनियों के लिए आवश्यक होगा एवं भारत अंतर्राष्ट्रीय संबंधों से में अपनी निगोशिएशन की शक्ति को भी बढ़ाएगा। सेमीकंडक्टर क्षेत्र में आपूर्ति श्रृंखला की अगुवाई के द्वारा भारत हिंद महासागर में अपनी धमक को और अधिक प्रासंगिक बनाए रखने के लिए विश्व के अन्य देशों से व्यापक सहयोग प्राप्त कर सकेगा। हिंद महासागर में दबदबे का अर्थ है कि प्रतिवर्ष विश्व के 80% समुद्री तेल परिवहन का लगभग 10 लाख करोड़ टन कार्गो की सुरक्षा की गारंटी। ये हिंद प्रशांत हिंद महासागर की बात हो रही है ना, इस क्षेत्र की बात हो रही है। प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं से संबंध, तो भारत के सेमीकंडक्टर उद्योग का उछाल अभी से अमेरिका, जापान और यूरोपीय संघ जैसे वैश्विक शक्तियों का ध्यान आकर्षित कर रहा है, जो अपनी चिप आपूर्ति श्रृंखलाओं में अच्छे विकल्प विकसित करने की कोशिश कर रहे हैं। ये देश भारत को चीन के सेमीकंडक्टर निर्माण पर निर्भरता कम करने के लिए एक संभावित साझेदार के रूप में देखते हैं। स्वयं को एक प्रमुख केंद्र के रूप में स्थापित कर भारत इन प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं के साथ रणनीतिक और आर्थिक संबंधों को मजबूत कर सकता है, और जिससे निवेश, तकनीक हस्तांतरण और राजनीतिक समर्थन प्राप्त करना अधिक सुलभ होगा। हम लोग अपनी पूर्ति तो पूरी कर पाएंगे जो भी हमारी जरूरतें हैं, हम लोग दूसरे देशों को भी बेच पाएंगे। राष्ट्रीय सुरक्षा का सशक्तिकरण। सेमीकंडक्टर उद्योग रक्षा प्रौद्योगिकी के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि इनमें उन्नत हथियार, संचार प्रणाली और साइबर सुरक्षा के उन्नत उपकरणों को बनाने में मदद मिलती है। एक देशी सेमीकंडक्टर उद्योग यह सुनिश्चित करता है कि भारत के पास राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए आवश्यक प्रमुख प्रौद्योगिकियों तक सुरक्षित पहुंच है। यह भारत के संदर्भ में विशेष रूप से महत्वपूर्ण है, क्योंकि भारत को चीन और पाकिस्तान जैसे पड़ोसी देशों के साथ क्षेत्रीय सुरक्षा चुनौतियों का सामना करना पड़ता है। बांग्लादेश की हालिया स्थिति ने भारत की राष्ट्रीय सुरक्षा हेतु अतिरिक्त चिंताएं खड़ी कर दी हैं। विदेशी सेमीकंडक्टर आपूर्तिकर्ता पर निर्भरता कम करके भारत अपनी रक्षा प्रौद्योगिकी पर अधिक नियंत्रण सुनिश्चित कर सकेगा, जिससे उसकी सुरक्षा और भू राजनीतिक स्थिति को और अधिक मजबूत किया जा सकता है। तकनीक विकास से खुली सीमाओं की निगरानी, घुसपैठ, वन एवं पहाड़ी क्षेत्रों की सुरक्षा आदि में हम अधिक कारगर तरीके से कार्य कर पाएंगे, जो भारत के लिए हालिया समय में बेहद प्रासंगिक हो गए हैं। अब देखिए हमारा पड़ोसी चाइना, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, 5 राज्यों की सीमा लगती है। पाकिस्तान है देखिए, लद्दाख, जम्मू कश्मीर, पंजाब, राजस्थान, गुजरात, 5 राज्यों से इसकी भी सीमा लगती है। ये बांग्लादेश है, 1971 तक पाकिस्तान का हिस्सा हुआ करता था। यहाँ की प्रधानमंत्री ने इस्तीफा देकर भारत में शरण ली हुई है शेख हसीना ने। पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, 5 राज्यों की सीमा बांग्लादेश से भी लगती है हमारी। चीन से मुकाबला, भारत जैसे जैसे अपना सेमीकंडक्टर उद्योग विकसित करता जाएगा, यह चीन की तकनीक और मैन्युफैक्चरिंग प्रभुत्व को और बेहतर चुनौती दे सकेगा। सेमीकंडक्टर, दूरसंचार, इलेक्ट्रॉनिक्स, एआई जैसे उद्योगों की रीढ़ है, जो 21वीं सदी में आवश्यक है और चौथे औद्योगिक क्रांति का आधार है। इस क्षेत्र में प्रतिस्पर्धा करके भारत वैश्विक आपूर्ति श्रृंखला पर चीन के प्रभाव को कमजोर कर सकता है। ग्लोबल ट्रेड रिसर्च इनिशिएटिव की रिपोर्ट के अनुसार इलेक्ट्रॉनिक्स, टेलीकॉम या तथा इलेक्ट्रिकल सेक्टर के भारतीय आयात पर चीन की हिस्सेदारी 43.9% तथा 2023-24 में वित्त वर्ष में भारत का इन क्षेत्रों में आयात मूल्य 89.8 अरब डॉलर रहा। भारत को न केवल अपनी निर्भरता कम करनी है, अपितु विश्व की निर्भरता भी चीन से कम करके भारत की ओर आकर्षित करना है। राजनीतिक निवेश, सेमीकंडक्टर उद्योग को स्थापित करने हेतु अत्यधिक पूंजी निवेश की आवश्यकता होती है और इस उद्योग के विकास के माध्यम से भारत इंटेल, माइक्रोन और AMD जैसी वैश्विक टेक दिग्गजों से निवेश आकर्षित कर सकती है।
कर सकता है। ये निवेश केवल पूंजी ही नहीं लाते हैं, बल्कि तकनीकी विशेषज्ञता और नवाचार भी प्रदान करते हैं, जिससे भारत वैश्विक प्रौद्योगिकी इकोसिस्टम के अग्रणी स्थान पर तेजी से पहुंच सकता है। इसके अलावा अमेरिका, जापान, ताइवान जैसे देशों के साथ सेमीकंडक्टर साझेदारियां भारत को रणनीतिक सहयोगियों के साथ जोड़ती हैं और जिससे उसकी भू राजनीतिक शक्ति बढ़ती है। साथ ही भारत का सॉफ्ट पावर भी बढ़ाता है। इन कंपनियों से मिलने वाली रणनीतिक निवेश भारत की तकनीकी सहयोग को बढ़ाएंगे, विशेष रूप से एआई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, कृत्रिम बुद्धिमत्ता, 5G और रक्षा जैसे क्षेत्रों में। इस तरह का सहयोग कूटनीतिक संबंधों को मजबूत करता है और भारत को उन देशों के लिए एक महत्वपूर्ण साझेदार बना देता है जो चीन से जुड़े भू राजनीतिक संकटों से बचने के लिए विकल्प तलाश रहे हैं। आप लोग क्या सोचते हैं इस तरह के टॉपिक पर अपने राय जरूर दिया करिएगा। सेमीकंडक्टर कूटनीति का लाभ मिलने की उम्मीद। भारत अपनी सेमीकंडक्टर क्षमता का उपयोग कूटनीति के एक उपकरण के रूप में उन देशों के साथ जुड़ते हुए कर सकता है जो अपनी चिप आपूर्ति श्रृंखलाओं को सुरक्षित करना चाहता है। सेमीकंडक्टर कूटनीति के माध्यम से भारत यूरोपीय, मध्य पूर्व और दक्षिण पूर्व एशिया के देशों को प्रौद्योगिकी साझेदारी, संयुक्त उद्यम और आपूर्ति समझौतों की पेशकश कर सकता है। यह भारत को गठबंधन बनाने और राजनीतिक समर्थन प्राप्त करने में मदद करता है और जिससे उसकी भू राजनीतिक प्रभावशीलता और भी बढ़ती है। उदाहरण के लिए ताइवान अमेरिका के साथ सेमीकंडक्टर प्रौद्योगिकियों में साझेदारी करके भारत न केवल तकनीकी विशेषज्ञता प्राप्त करता है, बल्कि एशिया प्रशांत क्षेत्र में एक प्रमुख भू राजनीतिक तंत्र के साथ अपने संबंधों को मजबूत करता है। ऐसी साझेदारियां भारत के रणनीतिक प्रयासों में अहम भूमिका निभाते हैं, जो विविध क्षेत्रों में रणनीतिक गठबंधन बनाने में सहायक होते हैं। भारत की सेमीकंडक्टर क्षमता व्यापक इंडो पैसिफिक रणनीति में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है और जिसका उद्देश्य क्षेत्र में चीन के प्रभुत्व का मुकाबला करते हुए क्षेत्रीय संतुलन स्थापित करना तथा अन्य छोटे देशों की रक्षा आवश्यकताओं की पूर्ति करते हुए उन्हें सहयोग है। अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया जैसे देश इंडो पैसिफिक में सेमीकंडक्टर आपूर्ति श्रृंखलाओं को सुरक्षित करने पर ध्यान केंद्रित कर रहे हैं। ऐसे में भारत का सेमीकंडक्टर हब के रूप में उभरना इस रणनीति के साथ पूरी तरह से मेल खाता है और विश्वसनीय सेमीकंडक्टर निर्माता के रूप में अपनी स्थिति स्थापित करने, भारतीय क्षेत्रीय सुरक्षा, आर्थिक विकास और कूटनीति में अपनी भूमिका को मजबूत करना, जिससे उन्हें इंडो पैसिफिक के भविष्य को आकार देने में एक महत्वपूर्ण खिलाड़ी बन सकता है। जैसे जैसे भारत का सेमीकंडक्टर उद्योग विकसित हो रहा है, यह इसकी आर्थिक कूटनीति का एक अभिन्न हिस्सा भी बन रहा है। व्यापक समझौता और विशेष रूप से विकसित अर्थव्यवस्थाओं के साथ तकनीकी और सेमीकंडक्टर सहयोग पर ध्यान केंद्रित होने की संभावना। भारत अपने इस उद्योग का लाभ उठाकर अधिक अनुकूल व्यापार शर्तों पर बातचीत कर सकता है, विदेशी प्रत्यक्ष निवेश को बढ़ा सकता है और प्रौद्योगिकी स्थानांतरण समझौते के लिए जोर दे सकता है। यह न केवल भारत को आर्थिक रूप से लाभान्वित करेगा, बल्कि इसे गहरे भू राजनीतिक संबंध बनाने में भी मदद करेगा। और देखिए, मैं कहता हूँ अपनी स्वदेशी यानी कि सब कुछ होना चाहिए। मैं कहता हूँ सब कुछ भारतीय, इतना तो हमारे पास होना चाहिए कि हम लोगों को दूसरे देशों पर कम ही निर्भर रहना पड़े। अभी लेबनान में जो पेजर फटा, वॉकी टॉकी फटा, आप देखते हैं कि दूसरे देशों से वो आयात करते थे। और आप देखते हैं कि भरोसा नहीं है आज के समय में किसी पर, कब कौन क्या कर दे, किस तरह से बदल जाए।
आप समझ रहे हैं कब कौन साजिश रचने लग जाए। और हमारे, मैं तो कहता हूँ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म भी अपने होना चाहिए भाई, समझ रहे हैं। चाइना में देख लीजिए आप लोग, वो अपने यूज करता है, क्योंकि डाटा की भी बड़ा व्यापार हो रहा है, साइबर अटैक भी खूब हो रहे हैं। सभी हितधारकों के चहेते हैं भगत सिंह। देखिए भगत सिंह की बातें हो रही हैं। आजकल लोग आप देखते हैं कि हमारे जो भी महापुरुष रहे हैं, मैं कहता हूं कि देखिए सबका योगदान रहा है भारत की आज़ादी में, किसी के योगदान को आप नकार नहीं सकते हैं, किसी का कम किसी का ज़्यादा हो सकता है। लेकिन आप देखेंगे आज के समय में ऐसा लग रहा है कि जैसे भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु की दुश्मनी रही हो गांधी जी से, आप देखिए सरदार वल्लभ भाई पटेल की दुश्मनी रही हो भीमराव अंबेडकर महात्मा गांधी से या जवाहरलाल नेहरू से। आप सोचिए उनकी विचारधारा अलग हो सकती थी, लेकिन आप देखिए उनका उद्देश्य एक ही था, देश को आज़ादी दिलाना, देश को आगे बढ़ाना। भगत सिंह की बात करें तो 28 सितंबर 1907 में इनका जन्म हुआ था, 23 मार्च 1931 में इनकी डेथ हो गई थी, फांसी दी गई थी ना। लाहौर आजकल फिर भगत सिंह को लेकर चर्चा में है। वस्तुतः भगत सिंह लाहौर को जिस जेल में रहे उसका एक हिस्सा अब शहर के अंदर आ गया है। इसका नाम सादमान चौक है। चौक के उसी पुराने फांसी घर वाले स्तर पर अब भी वर्ष में 2 बार कैंडल मार्च निकलता है। और पाकिस्तान पीस स्टडीज इंस्टीट्यूट नामक संस्था की निर्देशक डॉक्टर सईदा वर्ष में 2 बार इसी चौक पर नुक्कड़ नाटकों का आयोजन करती हैं। इंकलाब जिंदाबाद के बैनर के साथ ही वहां कैंडल मार्च भी निकलता है। इसी प्रकार भगत सिंह मेमोरियल फाउंडेशन के अथक प्रयासों के बाद लाहौर अदालत ने सादमान चौक को भगत सिंह चौक के नाम से स्वीकृत कर दिया है। लाहौर हाईकोर्ट का यह फैसला 2018 का है, लेकिन प्रांतीय और जिला दोनों सरकारों ने जानबूझकर हाईकोर्ट के आदेश का पालन नहीं किया, इसलिए कोर्ट में अवमानना का मुकदमा दायर किया गया। भारत सरकार एवं कई स्वयंसेवी संगठन समय समय पर इस प्रकार की मांग उठाते हैं। वर्ष 2013 में एक संसदीय दल के प्रतिनिधि के रूप में लाहौर जाकर उस समय के प्रधानमंत्री नवाज शरीफ के सलाहकार सरताज अजीज को एक ज्ञापन देकर यह मांग पुनः दोहराने का मौका मिला। हाईकोर्ट ने इस पर एक बार फिर जवाब तलब किया। वस्तुतः भगत सिंह अकेले क्रांतिकारी हैं जिसको लेकर दक्षिण और वाम चिंतकों में उन्हें अपनाने की होड़ लगी है। भगत सिंह मात्र 23 वर्ष की और 176 दिन जीवित रहे और लेकिन समूची दुनिया के स्वतंत्रता आंदोलन में वह सर्वोच्च स्थान रखते हैं। सोवियत संघ के क्रांति नायक लेनिन, चीनी क्रांति के नायक आप देखते हैं कि माओ त्से तुंग और वियतनाम युद्ध के नायक ची मिन्ह इतिहास में अपने अंतिम दिनों में वह स्थान प्राप्त कर पाए जो मात्र 23 वर्ष की उम्र में प्राप्त कर लिया। उनके द्वारा लिखे पत्र, लेख, घोषणा पत्र और अपने बचाव में अदालत की बहस इतिहास के सुनहरे पन्नों में दर्ज है। भारतीय उपमहाद्वीप में उनका सर्वमान व्यक्तित्व आज भी सुर्खियां बटोरे हुए। इंकलाब जिंदाबाद 23 मार्च 1931 को भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव को लाहौर सेंट्रल जेल में फांसी दे दी गई। यद्यपि फांसी की तिथि 24 मार्च तय की गई थी, जबकि तीनों को फांसी घर से घर ले जाने के लिए कोठरियों से निकाला गया और तीनों ने ऊंची आवाज में इंकलाब जिंदाबाद के नारे लगाने शुरू कर दिए। यहाँ तक कि गैर रियासी कैदी भी इंकलाब जिंदाबाद के नारे लगाने लगे। भगत सिंह ने अंग्रेजी डिप्टी कमिश्नर को संबोधित करते हुए कहा, श्रीमान मजिस्ट्रेट, आप भाग्यशाली हैं कि आप देख सकते हैं कि भारत के क्रांतिकारी किस तरह अपने महान उद्देश्य के लिए मौत को गले लगा सकते हैं। छात्र जीवन में उन्हें रूसी क्रांति से प्रभावित अवश्य किया था, लेकिन उनकी राजनीतिक जीवन गाथा लाला लाजपत राय के बलिदान से प्रारंभ होती है। भगत सिंह की माता विद्यावती के निवास पर मेरी लंबी चर्चा में उन्होंने समूचे घटनाक्रम का वर्णन किया कि किस प्रकार बैसाखी के दिन 13 अप्रैल को जलियांवाला बाग में घटी घटना वीर के जीवन को क्रांतिकारी बना दिया। भगत सिंह उस समय लाहौर में विद्यालय के छात्र थे। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में भगत सिंह के जीवन में यह अभूतपूर्व घटना थी। इस घटना का वीर पर गहरा असर पड़ा और उन्होंने अमृतसर में लहू से रंगी मिट्टी को एकत्रित कर उसे यादगार के तौर पर सुरक्षित करने का संकल्प लिया। भगत सिंह शीशी में भरी मिट्टी को रोजाना फूल चढ़ाकर श्रद्धांजलि देते थे। पढ़ाई के दौरान सभी उनकी बुद्धि का लोहा मान चुके थे। डीएवी लाहौर में श्री 9वीं कक्षा पास कर सीधे एफए में दाखिला लिया। मात्र 11 वर्ष की आयु में एफए पास कर बीए में प्रवेश किया। शादी के लिए परिवार वालों ने दबाव बनाना शुरू कर दिया। एक दिन वह पत्र लेकर घर छोड़ गए। उनका जीवन देश के लिए समर्पित हो गया। 1972 में गाजियाबाद के दर्जन पर भगत सिंह ग्रुप के द्वारा निर्मित मूर्ति के अनावरण के अवसर पर इस परिवार के साथ 24 घंटे गुजारने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। इस अवसर पर माता विद्यावती कौर, बहन प्रकाशवती और कौर, भाई कुलतार सिंह भी उपस्थित थे। अपनी मृत्यु पर भी भगत सिंह का अंतिम पत्र 22 मार्च 1931 को लिखा, जिसमें उन्होंने लिखा, जीने की इच्छा मुझ में भी है, मैं इसे छिपाना नहीं चाहता हूँ, लेकिन मैं कैद होकर या पाबंद होकर जीना नहीं चाहता। मेरा नाम क्रांति का प्रतीक बन चुका है। क्रांतिकारी दल के आदर्शों और कुर्बानियों ने मुझे बहुत ऊंचा उठा दिया, इतना ऊंचा कि जीवित रहने की स्थिति में इससे ऊंचा हरगिज नहीं हो सकता। आज मेरी कमजोरियां जनता के सामने नहीं है। मैं अपनी फांसी से बच गया तो वह जाहिर हो जाएंगी, क्रांति का प्रतीक चिन्ह मध्यम हो जाएगा। उनके इस बलिदान ने समूचे देश में स्वराज प्राप्ति की चाह को और तेज कर दिया। व्यापक जनउभार के बाद अभाव में कांग्रेस भी कोई ठोस कार्यक्रम नहीं अपना पा रही थी। इतिहास साक्षी की दबाव में आई कांग्रेस को अपने कराची अधिवेशन में संपूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पास करना पड़ा और मृत प्रयाग कांग्रेस पार्टी में भी नई चेतना का संचार हुआ। ये देखिए, कांग्रेस जो 28 दिसंबर 1885 में हुई थी ना, उसी की बात हो रही, जिसके संस्थापक ए.ओ. ह्यूम थे और इसके पहले अध्यक्ष WC Banerjee, Vyomesh Chandra Banerjee थे। देखिए, भगत सिंह मैं कहता हूँ बहुत ऊंचा नाम है और इनके कामों को हम लोग जितना सलूट करें, इन्हें जितना सलूट करें उतना कम है। लेकिन लोग कहते हैं, आपने सुना होगा कि महात्मा गांधी चाहते तो भगत सिंह को बचा लेते, तरह तरह की बातें होती रहती हैं, इस पर बहस हो सकती है, लंबी बहस हो सकती है। लेकिन मैं सोचता हूँ, चलिए अगर हम लोग इनकी लोगों की बातों को भी मान लें और गांधी जी ने कोशिश नहीं की या गांधी जी ने नहीं बचाया, मैं कहता हूँ गांधी जी ने बचा लिया होता और सब कुछ सही होता, क्या भगत सिंह ये माफ कर पाते अपने आप को? क्या भगत सिंह इस बात को स्वीकारते, एक्सेप्ट करते? क्योंकि कहते हैं कि उनके पिता उनसे मिलने आए, उन्होंने कहा कि कुछ चिट्ठी लिख दीजिए आप माफ़ी के लिए, उन्होंने कहा कि दोबारा मत मिलने आइए यहाँ।
आप सोचिए कि, और मैं कहता हूं कि हम लोग जितना उन्हें मान रहे हैं ना, अगर वो जेल से छूट जाते, उन्हें फांसी ना मिलती, तो शायद उतना हम लोग ना उन्हें याद रखते, उतना सम्मान ना दे पाते। वो एक प्रतीक बन गए थे आज़ादी की। तो मुझे लगता है कि वो भी इस बात को जानते थे कि इससे ज़्यादा क्या करना है। काफ़ी उन्होंने एक तरह से नाम, मैं कहता हूँ कि वो भी इस बात को जानते होंगे कि अगर हमने पीछे हट गए तो जो आज़ादी है ना वो फीकी पड़ जाएगी। और वो क्रांतिकारी जो उन्हें देखकर, उनकी फांसी को देखकर उत्साहित हुए और आगे बढ़े, वो भी धीमे पड़ जाते या शायद वो लहू एक तरह से आग ना जल पाती। समझ रहे हैं आप लोग? बाकी ठीक है, बहस हो सकती है हर मुद्दे पर। इस तरह से आप देखेंगे आज के संपादकीय पाठ की कहानी खत्म होती है। और अब आप देख लीजिए वीर सावरकर के बारे में आप लोग सुनते हैं, 1913 तक का उनका जीवन देख लीजिए, अलग ही रहा, बहुत क्रांतिकारी थे, लेकिन उन्होंने जो चिट्ठियां लिखी माफ़ी के लिए, उसको लेकर आज भी आलोचना होती है, लोग उनकी आलोचना करते हैं, लोग उन्हें गलत ठहराते हैं। तो ये सब चलता रहता है, बहस चलती रहती है। लेकिन मैं कहता हूँ सभी स्वतंत्रता सेनानी जो भी हमारे रहे हैं, महापुरुष जो भी रहे हैं, सबका योगदान रहा है देश में, किसी के योगदान को हम लोग नहीं नकार सकते हैं। चलिए, तो आप लोग पढ़ते रहिए, ईमानदारी से तैयारी करिए आप लोग। धन्यवाद।